दोस्तों नमस्कार, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। दोस्तों आज हम बात करेंगे mithunrashifal 2024, आने वाला नया वर्ष 2024 आपके लिए कैसा रहेगा, आपके शिक्षा, स्वास्थ्य, करियर, व्यापार और आपका 2024 नया वर्ष आपके लिए क्या कुछ लेकर आने वाला है, आपका पूरा हाल जानेंगे, प्रत्येक चीज़ के बारे में जानेंगे कि आपकी किस प्रकार की स्थिति रहने वाली है, ये पूरे वर्ष में आप क्या-क्या देखेंगे, क्या आपकी लाइफ में घटनाएं होंगी, क्या मुख्य रूप से चीज़ें घटित होंगी, क्या पॉजिटिव और क्या नेगेटिव, सब कुछ जानेंगे। बहुत सारा आपने दुख तकलीफ झेली है 2023 में, 2022 में। अब उन दुख तकलीफों से निकलने का वक्त आ गया है और अब आपका वक्त बदलने वाला है। किस महीने में क्या हो सकता है पूरी जानकारी आपको देंगे। उससे पहले आपको हम बता दें, वार्षिक राशिफल जो होता है वो मुख्य रूप से बृहस्पति के आधार पे होता है और जो मुख्य ग्रह हैं जिनका परिवर्तन जल्दी नहीं होता है, जैसे बृहस्पति है, शनि है, राहु है और केतु है। ये चार ग्रह हैं मुख्य रूप से जिनका परिवर्तन जल्दी नहीं होता है, क्योंकि राहु केतु का परिवर्तन 2023 में हो चुका है। अब ये राहु केतु, राहु मीन में और केतु कन्या में रहेंगे पूरे 2024 में, जो कि आपके दसम में राहु और केतु रहेंगे चतुर्थ में। दूसरा, गुरु परिवर्तन करेंगे 1 मई 2024 को, बृहस्पति परिवर्तन करके मेष राशि को छोड़ करके वृषभ में प्रवेश करेंगे। और तीसरा शनि, जो शनि है वो परिवर्तन नहीं करेगा, वक्री मार्गी होगा, लेकिन परिवर्तन उसका नहीं होगा, राशि परिवर्तन नहीं होगा। और इस वजह से शनिदेव आपके नवम भाव में कुंभ राशि में गोचर करेंगे। तो ये चार मुख्य ग्रह हैं, इनके आधार पे आपको राशिफल हम बताते हैं, लेकिन और भी डिटेल में रीडिंग निकले और सटीक रीडिंग निकले, सटीक भविष्यवाणी आप, आपके लिए हो और सटीक राशिफल बने, उसके लिए हमने मंगल, सूर्य, शुक्र इन तीन ग्रहों का भी फल प्रभाव देखने में बहुत ज़्यादा डिटेल में रीडिंग की है। हमारे राशिफल के वीडियो भी आपको लेट लेट मिलेंगे, मतलब अभी ये तीसरी राशि मिथुन राशि का है तो मतलब मीन राशि तक पहुंचने में वक्त लगेगा, लेकिन एक बात तय है कि आपको ये राशिफल जो मिलने वाला है वो डिटेल में रीडिंग करके बहुत ही अच्छे से एनालिसिस करके बताया जा रहा है, तो आपके साथ में ये सटीक होगा और निश्चित रूप से 2024 को बताने के लिए ये बहुत ही सक्षम होगा और आपको 2024 का आईना दिखाने के लिए भी सक्षम होगा। 2024 को इस ज्योतिष के नज़रिए से देखने के लिए आपको ये राशिफल जरूर देखना चाहिए। ज्योतिष नेत्र है, वो दिखाता है कि आपकी लाइफ में क्या-क्या घटनाएं हो सकती हैं, कहाँ रास्ते पर आपको कोई व्यक्ति मिल जाएगा जो आपकी लाइफ बदल देगा, कहाँ रास्ते में गड्ढा मिल जाएगा जिस गड्ढे में आप गिरने वाले हैं, तो वहाँ से रास्ता चेंज करना पड़ेगा आपको। सब जानकारी अगर पहले से हो जाए हमें और कुछ आ, एक आभास हो जाए चीज़ों का, तो निश्चित रूप से हम कुछ सही डिसीजन ले सकते हैं। वैसे हमारी लाइफ जो है उसमें बदलाव कब आते हैं? हमारे डिसीजन से तो आते हैं। अगर हमने कोई डिसीजन लिया और वो हमारे लिए गलत साबित हो गया तो हमारी लाइफ नेगेटिव वे में चली जाती है, और अगर हमारा कोई डिसीजन हमारे लिए सही होता रहा या सही हुआ तो निश्चित रूप से हमारे लिए अच्छा हो जाता है। तो खेल तो सब डिसीजंस का है ना। अगर आपने आज किसी कंपनी में जॉब करने का डिसीजन लिया तो आप उस कंपनी में जाकर के अच्छा अगर किए तो वो डिसीजन आपका अच्छा साबित हुआ, आपको अच्छा फल मिला। आपने अगर किसी कंपनी से दूसरी कंपनी में जाने का डिसीजन लिया और वो डिसीजन आपका गलत साबित हुआ तो आपका वो डिसीजन गलत हुआ। उस कंपनी में कोई गलती नहीं है, उस कंपनी में जिसमें आपका अच्छा हुआ उसमें भी कोई गलती नहीं, जिसमें आपका बुरा हुआ उसमें भी कोई गलती नहीं, गलती आपके डिसीजन की है। और यही ज्योतिष दिखाता है और सिखाता है कि आपको डिसीजन कहाँ लेना है और कितना लेना है और कौन सा डिसीजन आपके लिए सही होगा। तो आपको ये बात तो क्लियर है कि आपको ज्योतिष सिर्फ राह दिखाती है, मार्गदर्शन करती है। और अगर मार्ग हमें पहले से किसी मार्ग का दर्शन हो जाए, पहले से कोई मार्ग प्रशस्त हो जाए, दिखाई दे जाए, तो हम अपनी लाइफ को बैलेंस कर सकते हैं, सही कर सकते हैं। और लाइफ बैलेंस का ही खेल है। चलिए शुरू करते हैं, आपको बताते हैं कि आपके शिक्षा, स्वास्थ्य, करियर, व्यापार में क्या कुछ होने वाला है। लेकिन उससे पूर्व एक जानकारी और दे दें, हमारा यह राशिफल चंद्र राशि यानी मून साइन के अनुसार है। कई लोग सन साइन के अनुसार देखते हैं, सन साइन के अनुसार ये राशिफल आपके साथ घटित नहीं होगा, ये बात बिल्कुल क्लियर है। तो आप अगर इसे सन साइन के अनुसार देखते हैं और फिर भी आपके साथ घटित हो जाता है और आप हमारे पास में पर्सनल रीडिंग रीडिंग कराने आ जाते हैं, तो मुझे लगता है कि आप बुद्धू बन जाएंगे, ठीक है। तो आपको यहाँ पे सन साइन के अनुसार नहीं देखना है, वो एक तरह से तुक्का लग जाएगा अगर आपके साथ घटित हो गया। फिर आपका हो सकता है कि आपकी लाइफ में उस तरीके की प्रॉब्लम चल रही हो इसलिए घटित हो गया, लेकिन एग्जैक्ट जो चीज़ें ग्रहों के अनुसार हैं वो मून साइन के आधार पे होती है। मून साइन मन होता है, चंद्रमा जो है मन होता है, और मन का प्रभाव, मन पर प्रभाव सबसे अधिक होता है ग्रहों का, क्योंकि हमारा सबसे पहले अगर कोई चीज़ प्रभावित होती है वो मन प्रभावित होता है। अगर हमारा मन खराब हो गया तो सब कुछ खराब होता है। ये बात तो आप सभी जानते हैं, बच्चा बच्चा जानता है। आज मूड खराब है तो आज कुछ काम सही नहीं हो पाएगा। तो इसलिए हम आपको जानकारी दे रहे हैं चंद्र राशि के अनुसार। अगर चंद्र राशि पता नहीं है तब आप इसे नाम राशि के अनुसार भी देख व सुन सकते हैं, क्योंकि अगर मन के बाद में अगर कोई चीज़ है तो वो हमारा नाम।
नाम, नाम पर भी जो प्रभाव होता है वो चंद्रमा का ही होता है, क्योंकि कोई व्यक्ति जो हमें नाम से पुकारता है उसका कहीं ना कहीं कनेक्शन हमारी लाइफ से होता है, इसलिए नाम राशि के अनुसार भी आप देख सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं आपके लिए राशिफल। और सबसे पहले हम बात करेंगे विद्यार्थियों की शिक्षा की। अब वक्त कैसे बदलेगा विद्यार्थियों का, ये राहु जो अभी तक पूरी तरह से, आप ये बात एग्री करेंगे कि आपका पढ़ाई में मन नहीं लग रहा था, पूरा 2023 निकल गया लेकिन आपका पढ़ाई में मन था ही नहीं, आप भटक रहे थे। आपका एक अलग, एक केवल मेडिकल के क्षेत्र के स्टूडेंट, मेडिकल लाइन के स्टूडेंट्स हैं, उनका तो फिर भी लग रहा था मन, बाकी सभी लोग तो स्कूलिंग वगैरह जो कर रहे हैं उनका तो परेशानी थे, वो कंफ्यूज थे, बहुत ज़्यादा डिप्रेस भी थे, तनावपूर्ण एक तनाव रहा है लाइफ में, उस वजह से भी पढ़ाई में मन नहीं लगा है। अत्यधिक ठोकरें भी खाई हैं, कुछ ऐसी परेशानियां भी झेली हैं जिस वजह से पढ़ाई से मन हट गया है। आप ये समझ लीजिए कि अब वो वक्त बदलेगा और आपका पढ़ाई में मन लगेगा। राहु का परिवर्तन, राहु निकल जाएंगे, पंचम से दृष्टि राहु की हट जाएगी, ये सबसे अच्छा परिवर्तन है। इसलिए पूरे 2024 में कह सकते हैं आपका पढ़ाई में बहुत मन लगेगा। ऊपर से गुरु की कृपा मई तक रहेगी, तो 1 मई से वो 1 जनवरी से लेकर के मई तक की स्थितियां, 1 मई तक की स्थितियां मतलब अप्रैल लास्ट तक की स्थितियां सर्वाधिक श्रेष्ठ हैं। और वो सर्वाधिक श्रेष्ठ स्थितियों में खास करके आपके लिए देखा जाए तो अप्रैल मई, अप्रैल में खास करके, मई में भी कुछ वक्त है लेकिन अप्रैल का खास करके, और फरवरी में भी कुछ हद तक स्थितियां बहुत ज़्यादा अच्छी हैं, जिसमें क्या है कि आप कोई भी अगर एग्ज़ाम देते हैं, परीक्षा देते हैं, उसमें आप सफलता प्राप्त करेंगे। अगर कोई भी वो एग्ज़ाम आपके करियर से संबंधित है, अगर आपको आगे बढ़ाने से संबंधित है, आपकी लाइफ में एक खुशखबरी के रूप में, एक अलग ही अचीवमेंट के रूप में आएगा, तो वो एग्ज़ाम आप बहुत अच्छा सफल कर पाएंगे और सफलतापूर्वक आप उसे पास कर पाएंगे। उसके बाद में स्थितियां ये हैं कि उन लोगों के लिए जो मेडिकल के क्षेत्र से संबंधित पढ़ाई कर रहे हैं, उनके लिए भी ये बहुत ही खास समय रहेगा। ये 2024 सर्वाधिक श्रेष्ठ आपके लिए रहने वाला है। उसके बाद में हम अगर बात करें आपके संतान की, तो संतान पक्ष जो है वो आपके लिए बहुत ज़्यादा श्रेष्ठ रहने वाला है। अगर आपकी संतान आपका कहना नहीं मानती थी या संतान से संबंधित कोई प्रॉब्लम थी, बच्चों से कोई संबंधित प्रॉब्लम थी, वो प्रॉब्लम सब सॉल्व होने वाली है। अगर बच्चों से बन नहीं रही थी अच्छी, तो उनसे बनना स्टार्ट होगी, अच्छी बातचीत होगी। उसके बाद में वैसे तो जनवरी, फरवरी, मार्च में ही ऐसी स्थितियां बन जाएंगी जिसमें आपको संतान प्राप्ति हो सकती है। अगर संतान प्राप्ति की कामना है या गर्भाधान इत्यादि आपने किया है, वहाँ पर स्थितियां, प्रेगनेंसी की स्थितियां बन रही हैं या फिर डिलीवरी की स्थितियां भी बनेंगी, जिसमें आपके लिए एक बड़ी खुशखबरी के रूप में ये वर्ष शुरुआत में ही एक खुशखबरी दे रहा है आपको। अगर बच्चे किसी प्रकार से गलत संगत में, गलत आदत में या गलत आचरण में पड़ गए थे तो उस चीज़ से भी निकलेंगे और उन्हें समझदारी आएगी और वो अपनी जिम्मेदारी का निर्वहन अच्छे से करेंगे। उसके बाद में हम बात करते हैं हेल्थ की। वैसे कई लोग कहते हैं परिवार के बारे में बताओ, तो मैं आपको कुछ विशेष बातें बता देता हूँ। परिवार की स्थितियों में राहु का प्रभाव रहेगा तो परिवार में थोड़ा बहुत आपसी, अगर जॉइंट फैमिली है तो वहाँ पे आपसी मतभेद रहेंगे, थोड़ा उतार चढ़ाव वाली स्थिति रहेगी, नेगेटिव चीज़ें होंगी और हो सकता है कि अगर ज़्यादा स्थितियाँ खराब पहले से ही चल रही हैं तो और ज़्यादा मामला बिगड़ जाए, सुधरने की स्थिति नहीं है, यानी कि पारिवारिक माहौल अच्छा नहीं होगा। और एक चीज़ और है कि हो सकता है परिवार में बीमारियों का आगमन आवागमन चलता रहे, मतलब कोई ना कोई आए दिन बीमार रहे या कोई मानसिक रूप से परेशान है इत्यादि, कोई बाधा है, या हो सकता है गांव देहात में तो किसी भूत प्रेत की स्थिति में भी चले जाएं, बहुत ज़्यादा इस तरीके की प्रताड़ना भी आपको झेलनी पड़े। तो पारिवारिक माहौल अच्छा नहीं है, पारिवारिक स्थितियां ठीक नहीं है राहु की वजह से भी। फिर यहाँ पर यहाँ पर जो हेल्थ की हम बात कर रहे थे तो हेल्थ की स्थितियाँ बेहद श्रेष्ठ रहेंगी, बेहद खास रहेंगी, लेकिन मई के बाद से, खास करके मई के बाद से अक्टूबर तक आपको खाने पीने पे विशेष ध्यान रखना है। हाँ, खाने पीने में ध्यान ये रखना है कि किसी भी प्रकार से आप कोई भी ऐसा ऑयली खाना ना खाएं और उन लोगों को जो भी डायबिटीज़ इत्यादि के पेशेंट हैं उन्हें खाने का ध्यान रखना है। जिनको थायराइड इत्यादि की समस्या उनको खाने पीने पे विशेष ध्यान रखना है। डाइटिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी होगी आपके लिए। डाइटिंग नहीं तो फिर ये समझ लीजिए कि आपके लिए बाहर के खाने पीने को त्याग देना चाहिए मई से आपको, और आप इस चीज़ से बच जाएंगे। कोलेस्ट्रॉल की समस्या है, डायबिटीज़ इत्यादि की समस्या है, ये फैट से संबंधित समस्या आपकी बढ़ सकती है। बाहर के खाने पीने को बिल्कुल त्याग दीजिए, यही आपके लिए श्रेष्ठ रहेगा। उसके बाद में स्थितियां यहाँ पर आपकी हेल्थ की अगर कोई बहुत बड़ी प्रॉब्लम चल रही है तो उसमें आपको लाभ भी देखने को मिलेगा। हेल्थ प्रॉब्लम से आपको काफ़ी हद तक फ़ायदा भी होगा। डॉक्टरी इलाज आप जो कराएंगे उससे आपको फ़ायदा भी होगा। लेकिन अगर आपके इलाज में किसी प्रकार का गलत पैसा लग रहा है, मतलब गलत पैसा मतलब गलत तरीके से कमाया हुआ धन, तो आपके इलाज में लाभ नहीं हो पाएगा आपको।
ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। उसके बाद में यहाँ पर बात करते हैं कि आपके शत्रु पक्ष की स्थिति कैसी रहेगी। आपका बृहस्पति का परिवर्तन 1 मई से शत्रुओं से भी मित्रता बना देगा, यानी कि जो विवाद चल रहे हैं उन विवादों को खत्म करवा देगा, काफ़ी स्थितियां बेहतर बनाएगा। और यहाँ पर संभावना ये भी है कि आप या तो समझौता हो जाए या कोर्ट कचहरी से संबंधित मामलों में विजय प्राप्त करें, तो एक अच्छी खुशखबरी के रूप में ये समय भी आपके लिए रहने वाला है। आप ये देखेंगे कोई भी आपसे टकराएगा तो वो अपने आप ही आपका दोस्त बन जाएगा। आज कोई बुराई करेगा तो कल आपसे बहुत ज़्यादा मित्रता करना चाहेगा। इस 2024 में सबसे श्रेष्ठ महीना शत्रु पक्ष भयभीत होगा फरवरी और जून में, जब आप ये देखेंगे कि आपका शत्रु पक्ष भयभीत हो रहा है और आपसे हार मान रहा है, तो इस संबंध में बहुत अच्छा है। उसके साथ साथ कोर्ट कचहरी से संबंधित मामलों में आपको अगर डिले हो रहा था तो वो डिले भी अब जो है थोड़ी रफ्तार पकड़ेगा और थोड़ी सी स्पीड आएगी उसमें मई 2024 से, जिसमें आप काफ़ी प्रसन्न भी हो जाएंगे, काफ़ी आपको खुशी या कोर्ट कचहरी से संबंधित चीज़ों में इतनी चीज़ें आपको मिल जाएं कि आपको वहाँ पे एक अलग प्रसन्नता हो। अगर आप किसी भी केस में हैं और वहाँ पे आपको बेल नहीं मिल रही थी या इससे संबंधित कोई और भी देख रहा है कोई फैमिली मेम्बर, इस मतलब मिथुन राशि का व्यक्ति अगर जेल में है या बेल नहीं मिल रही थी, कोर्ट कचहरी में इत्यादि में फंसा हुआ है, तो बेल ग्रांटेड हो जाएगी, आपको बेल मिल जाएगी। बेल की स्थितियां जो हैं वो फरवरी में भी बन रही हैं और जून में भी बन रही हैं, बेल आपको मिल जाएगी आसानी से। तो ये स्थिति है। यहाँ पर आपको इस चीज़ का विशेष ध्यान रखना है, विशेष रूप से खास करके आपको नवंबर और दिसंबर में किसी प्रकार का कोई कर्ज नहीं देना है। किसी को कर्ज दे दिया तो वो दुश्मन बन जाएगा आपके लिए, इस चीज़ का विशेष ध्यान रखिएगा। उसके बाद में आपको दुर्घटनाओं के भी, दुर्घटनाओं की स्थिति भी बनेगी और ये दुर्घटनाओं की स्थिति अक्टूबर में बनेगी, तो अक्टूबर में दुर्घटनाओं से बचना है, कोई दुर्घटना ना हो जाए, चोट चपेट ना लग जाए, तो कोई बुरा एक्सीडेंट भी हो सकता है अक्टूबर में, तो इस चीज़ से आपको बचना है। और इससे बचने का एक ही रास्ता है और उसमें रास्ते में क्या है, सिर्फ और सिर्फ आपको सामान्य रूप से कोई भी काम जल्दबाजी में नहीं करना, फ्रस्ट्रेशन में और गुस्से में कोई भी काम नहीं करना, खास करके वाहन इत्यादि तो बिल्कुल भी नहीं चलाना है। अक्टूबर नवंबर के आसपास में ये स्थिति रहेगी। फिर उसके बाद में हम बात करते हैं कि आपके विवाह की स्थिति क्या रहेंगी। बृहस्पति 1 मई तक, यानी मई तक, अप्रैल लास्ट तक 4 महीने आपके विवाह के योग बना के रखेंगे, जिसमें आपका विवाह हो जाएगा, विवाह होने के प्रबल योग बन रहे हैं। उसके बाद में भी स्थितियां थोड़ी सी बनी रहेंगी, लेकिन आपका अप्रैल लास्ट तक विवाह का योग की एक प्रबल योग बन रहे हैं। उसके बाद में यहाँ पर यह भी है कि आपके अगर शादी जो है टूट रही थी, ठीक है, टूट रही थी शादी, अरेंज मैरिज फिक्स हुई थी और किसी वजह से टूट ही गई थी या बात बहुत बिगड़ गई थी, लव मैरिज हुई या अरेंज मैरिज, जो मतलब शादी टूटने वाली ही थी या टूट ही चुकी थी, रिश्ता एक दूसरे की फैमिली की वजह से बिगड़ गया था, टूटती हुई शादी बच सकती है, ये भी एक संभावनाएं हैं और ये बच सकती है आपकी। खास करके ये स्थिति वैसे तो शुरुआत से ही बन रही है, लेकिन आपका मई के बाद में चांस और ज़्यादा बन जाते हैं या फरवरी में भी बनते हैं। तो ये पूरे साल के ही हम मान के चलते हैं कि अच्छी स्थितियां बन रही हैं। फिर उसके बाद में स्थिति आ जाती है। हाँ, आप कई लोग सोच रहे होंगे कि हमने लव लाइफ मैरिड लाइफ नहीं बताई, जो हमारे नए व्यूअर हैं उनके लिए। तो love life married life relationship की जानकारी हम अपने दूसरे चैनल पर देते हैं जिसका नाम है love tips with Atul ji. उस पर आपको love life married life extra affair सब के बारे में विस्तार से बताते हैं। तो उसके लिए आपको दूसरा चैनल विजिट करना होगा, उसमें केवल लव लाइफ बताते हैं, इसमें करियर इत्यादि के बारे में बताते हैं। तो अब हम बात करते हैं व्यापार की। हाँ, वो वीडियो जो लव राशिफल का है उसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में या कमेंट बॉक्स में पिन किया हुआ मिल जाएगा, तो वो आप जा करके देख लीजिएगा। तो पहले हम जो बात करते हैं कि पार्टनरशिप का व्यापार जो है वो बहुत श्रेष्ठ रहने वाला है। पार्टनरशिप के व्यापार में अगर रेस्टोरेंट है, होटल इत्यादि है, तो वहाँ पर और सीए चार्टेड अकाउंटेंट का भी काम अगर पार्टनरशिप में है, कोई ऑफिस इत्यादि, वहाँ पर भी आपको अलग ही लाभ देखने को मिलेगा। ये वर्ष नौकरी पेशा लोगों के लिए, जो लोग इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में हैं, जो लोग उच्च अधिकारी हैं, I S P C S इत्यादि अधिकारी हैं, उसके साथ में सिविल जज इत्यादि हैं, वकील हैं, हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट के जो अच्छे ओहदे पे बैठे हैं, उनके लिए एक खा एक खास समय और वक्त बदलाव वाला बन रहा है, जिसमें आपकी ग्रोथ एकदम से अचानक से एकदम से अचानक से बढ़ेगी। आपको आश्चर्य होगा कि एकदम से अचानक से आपको इतना लाभ कैसे मिल गया, चाहे वो धन संबंधित हो, चाहे वो आपके सम्मान से संबंधित हो, फेमस से संबंधित हो, मतलब बहुत बड़ा एक लाभ आपको मिलेगा जिसमें आपको अलग ही प्रसन्नता होगी और आपको आश्चर्य भी होगा कि इतना बड़ा आपको लाभ मिला है। उसके बाद में जो लोग इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में अधिकारी बनना चाहते हैं, जॉब प्राप्त करना चाहते हैं, उसका एग्ज़ाम देते हैं, उसमें भी अच्छे योग बन रहे हैं, बहुत अच्छी सफलता की संभावनाएं बनती हैं। अगर कोई भी कंपटीशन से संबंधित कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम इत्यादि है आपका, तो वहाँ पर अब आपको बहुत ज़्यादा लाभ मिलने वाला है और आपके लिए स्थितियाँ अच्छी रहेंगी। बस मेहनत करिएगा और मेहनत के लिए योग भी बन रहे हैं, मेहनत आप खूब करेंगे। उसमें स्थितियाँ फरवरी जून की बहुत अच्छी हैं, अप्रैल मई में भी स्थितियाँ अच्छी हैं, सितंबर में भी स्थितियाँ काफ़ी अच्छी रहेंगी इससे संबंधित जॉब के लिए। भाग्य का साथ तो आपका मिलेगा ही मिलेगा, क्योंकि शनिदेव बैठे हैं आपके भाग्येश बन के। भाग्य का साथ थोड़ा देरी से मिलेगा लेकिन मिलेगा जरूर, और ये आपके लिए सबसे ज़्यादा लाभकारी रहेगा। अब मिथुन राशि वालों के लिए मिथुन लग्न के भी लोगों के लिए ज़्यादातर ये चीज़ें होती है कि उनकी लाइफ में स्ट्रगल बहुत होता है, उन्हें आसानी से कुछ भी प्राप्त नहीं होता है। और ये शनिदेव जो अभी बैठे हैं वो लगातार आपको क्या कर रहे हैं, चीज़ें डिले करवा करके आपको कुछ ना कुछ सिखा रहे हैं। और जब राहु ने आपको, राहु ने एक तरह से आपको प्रभावित किया था 2023 में, तो आपने कई गलत निर्णय लेकर के अपने आप को, कई गलत निर्णय लेकर के अपने आप को एक तरह से अपने कुएं में धकेला है और बहुत कुछ सीखा भी है उससे। अब अगर सीख के सुधारा है तो निश्चित रूप से चीज़ें बहुत अच्छी आप कर पाएंगे 2024 में। अगर सुधारा नहीं है तो चीज़ें फिर और बिगाड़ेंगे। वैसे राहु अब चला गया तो निर्णय गलत नहीं होंगे, निर्णय आपके सही होंगे, डिसीजन आपके सही होंगे। आपके लिए धार्मिक यात्राओं के योग बन रहे हैं, धार्मिक यात्राएं बहुत होंगी और विदेश यात्राएं भी होने वाली हैं। विदेश सेटलमेंट के योग भी मई से बन जाएंगे, तो विदेश सेटलमेंट भी हो सकता है। और सबसे ज़्यादा मई और जून में ही चांस बन रहे हैं जिसमें आपका विदेश से संबंधित काम भी अच्छा बन जाएगा और विदेश सेटलमेंट के योग भी बनेंगे। विदेश यात्रा भी हो सकती है। अगर विदेश से संबंधित कोई डॉक्यूमेंट का काम अटका हुआ है तो वो भी पूरा हो जाएगा। आपके लिए स्थितियाँ जो खराब रहेंगी वो अक्टूबर में ज़्यादा खराब रहेंगी। अक्टूबर के लास्ट में ज़्यादातर खराब स्थितियाँ बन जाएंगी जिसमें आपको विशेष रूप से सावधानी रखने की ज़रूरत है। विदेश यात्रा या फिर लंबी यात्रा जरूर होने वाली है और मकान वाहन का सुख भी आपको फरवरी या जून में बड़ा ही लाभकारी रहेगा। फरवरी और जून का महीना जिसमें आपको मकान या वाहन का सुख भी प्राप्त होगा, लंबी यात्राएं भी होंगी और घूमने भी जा सकते हैं। ये कहीं ना कहीं स्थितियां बहुत ज़्यादा आपके लिए अच्छी हैं। तो 2024 निश्चित रूप से आपसे आपका वक्त बदलने वाला है। अब हम व्यवसाय की, व्यापार की बात करते हैं। तो जो लोग व्यापारी हैं, जो लोग कपड़ों से संबंधित व्यापार करते हैं, डिजाइनिंग इत्यादि का काम करते हैं, अगर जॉब भी उनकी डिजाइनर से संबंधित है, फैशन डिजाइनिंग का अगर काम करते हैं, कोर्स करवाते हैं, उनके लिए भी स्थितियां, और जो शिक्षा देते हैं, इन चीज़ों की सिखाते हैं, कोचिंग सेंटर इत्यादि है, फैशन डिजाइनिंग इत्यादि का कोर्स करवाते हैं, उनके लिए सर्वाधिक श्रेष्ठ रहेगा अप्रैल, मई, जून और सितंबर। ये आपके लिए मालामाल बना देगा आपको और आपके बहुत सारे सपने साकार कर देगा, सपने पूरे करवा देगा। उसके बाद में होटल मैनेजमेंट का काम भी जो लोग करते हैं उनके लिए भी बहुत ज़्यादा श्रेष्ठ रहेगा इस समय। जो लोग स्पोर्ट्स से संबंधित काम करते हैं, स्पोर्ट्स खेलते हैं या स्पोर्ट्स कोच इत्यादि हैं, जिम चलाते हैं, जिम कोच हैं, वहाँ पर स्थितियाँ जो हैं फरवरी और जून की श्रेष्ठ रहेंगी उन लोगों के लिए। तो इस प्रकार की स्थिति है। और जो लोग IT sector में जॉब करते हैं उनके लिए भी समय काफ़ी अच्छा रहेगा। उनके लिए तो खास करके स्थितियाँ इसलिए और ज़्यादा अच्छी बन रही हैं मई से खास करके कि उनकी लाइफ में ये सबसे अच्छा वर्ष बनने वाला है। IT sector में जॉब करने वाले और सॉफ्टवेयर इंजीनियर जो लोग हैं उनके लिए सबसे श्रेष्ठ पूरा वर्ष रहने वाला है।
तो एक अच्छी स्थिति है। हालांकि जो सरकारी जॉब के लिए प्रयासरत हैं और सरकारी जॉब में वो चाहे निम्न स्तर की जॉब हो चाहे उच्च स्तर की, तो आपके लिए मददगार महीना रहेगा सोलह मई, सोलह अप्रैल से सोलह मई और सोलह अगस्त से सोलह सितंबर। ये एक बेस्ट समय रहेगा जिसमें आप अगर एग्ज़ाम देते हैं और अगर आप शिक्षा से संबंधित, जैसे गवर्नमेंट टीचर इत्यादि हैं, उनके लिए बहुत अच्छे योग बन रहे हैं जिसमें आपका टीचिंग इत्यादि में हो जाएगा। आपका खास करके अप्रैल में स्थिति और ज़्यादा अच्छी है, तो आपके लिए अच्छी संभावनाएं बन रही। हर तरीके से आपके लिए वर्ष अच्छा है। कुछ चीज़ों में बुरा है वो मैं आपको बता दिया हूँ, जैसे दुर्घटनाओं की स्थिति भी बन रही है। दुर्घटना की स्थिति अक्टूबर के लास्ट में बन रही है, नवंबर में बन रही है। ये दुर्घटना की संभावनाएं भी दर्शाता है, तो आपको सावधान रहना चाहिए। उसके बाद में यहाँ पर स्थिति ये है कि राजनीति के क्षेत्र में जिन लोगों को हम बताएं तो राजनीति के क्षेत्र में षड्यंत्र बहुत होंगे, हालांकि लाभ भी मिलेगा, लेकिन जो लोग नए नए राजनीति में जा रहे हैं उनके खिलाफ षड्यंत्र बहुत होंगे, कंट्रोवर्सी में फंसेंगे, या आप फेमस पर्सनालिटी हैं वहाँ पर भी आपको फंसाने की कोशिश लोग कर सकते हैं। आपके लिए एक महीना और जो है वो आपके लिए शुक्र खराब कर रहे होंगे और इसमें स्थिति ये बनेगी सिर्फ और सिर्फ राजनेताओं के लिए या फिर उच्च अधिकारी हैं वो किसी अफेयर में फंस सकते हैं अक्टूबर में। तो इस चीज़ में आपको, या फिर वो अफेयर जिससे है उसी व्यक्ति की वजह से आप बहुत बुरे फंस जाएं या वही व्यक्ति आपको फंसा दे, तो उसमें आपको बचना चाहिए। तो इस प्रकार का ये पूरा वर्ष रहने वाला है 2024। अब आपको उपाय बताते हैं कि उपाय क्या कर सकते हैं जिससे आपके लिए और ज़्यादा सही समय रहे। तो उपाय में देखो, मिथुन राशि वालों को गणेश जी की पूजा करनी चाहिए, हनुमान जी की पूजा करनी चाहिए, ये बहुत ज़्यादा उनके लिए श्रेष्ठ रहता है। और ये 2024 शनिदेव की कृपा रहे उसके लिए ज़रूरी है कि आप हनुमान जी की पूजा करें और शिवलिंग पर रोजाना जल चढ़ाएं। ये छोटे-छोटे नियम आप अपने जीवन में उतार लीजिए, आपके लिए सही सब कुछ सही रहेगा। पूरा 2024 में कोई अलग उपाय करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। पर अगर आपको एक उपाय मेरा बताया हुआ करना है तो मैं आपको सलाह दूंगा कि आप ओम नमो नारायणाय इस मंत्र की 11 माला रोजाना करने का नियम बनाइए पूरे वर्ष, सबसे ज़्यादा लाभ मिलेगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए, इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें और चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें। उसके साथ साथ Instagram पर फॉलो कर सकते हैं, Instagram का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और 2024 का लव राशिफल देखने के लिए कमेंट बॉक्स में पिन कमेंट को चेक करें, वहां पर आपको लिंक मिल जाएगी उस वीडियो की। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।